देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास खबरे महाराश्ट्र विदान सबा का मांसुन सत्र आज बुद्वार को शुरू हुआ इससे ठीक पहरे विपक्षि दलो ने विदान भवन की सीडियो पर एकनाच शिंदे के नित्रित ववाली राज्य सरकार के खिलाब जम कर नारिबाजी की तो खबर है कि शिंदे गुट के कई विधायक अपने विभागों से खुश नहीं है हाला कि विधायकों ने इस बात से इंकार किया है वहीं मुबई पुलीस के हार बड़ी सफलता रगी है पुलीस ने गुजरात में मादत परात मेटे ड्रोन बनाने वाली एक इकाई का भंडा पोड किया है तो धर देश के आर्थिक राजधाने मुबई में आज बुधवार को भी भारिश को लेकर अलर्ट किया गया है कुछ दिन के अंतराल के बाद कल मंगलवार को मुस्लाधार बारिश हुई थी इस बीच बिजेपी नेता मोहित कमबोज ने एक बार पिर से फ्रीट कर दिखा है कि बहुत जल्ब NCP का एक बहुत बड़ा नेता नवामली और अनिन देश मुख के पास जाने वाला है प्रदेश के इन पाज बड़ी खबरों को विस्तार से जाने के लिए बने रही है हमारे साथ महाराष्ट विधान सबा का मानसूल सत्र आज बुधवार को शुरू हुआ एसे ठीक पहले विपक्षी दलो ने विधान भावन की सेडियों पर एकनाश इंदे के नितरुत वाली राज्य सरकार के खिलाब जमकर नारेबाजी की विपक्ष के नेता अजुद पवार के नितरुत्वों में राश्टवादी कॉंग्रिस पार्टी और कॉंग्रिस ने किसानों के मुद्धों पर सरकार के खिलाब नारे बाजिकी विधायक आदित ठाकरे सहित उद्व ठाकरिक के नितरुत्व वाली शिवसिना के कुछ सदस्यों ने भी नारेबाजी में हिस्सा लिया कुछ विपक्षी सदस्यों को शिंदेफणवी सरकार की वैदता पर सवाल उठाने वाली तक्तियों के साथ देखा गया एक विपक्षी नेता ने कहा कि इस सरकार ने उन किसानों की दुर्दशा का नजर अंदास कर दिया है जिनोंने अधिक बारिश के कारण अपनी फसल खो दी है सरकार की वैदता भी संदेव में है और कानूनी रूप से बहस की जा रही है बतादे की वुद्वार को सुबह 11 बजे शुरू हुआ मांसूल सत्रफ 25 अगस्ट को समापत होगा विपक्षी नेतृत वाली सरकार पर निशाना साथते हुए दावा कर रहा है कि यह सविधानिक है अजित पवार इससे पहले कह चुके है जिस तरह से सरकार सत्ता में आई है उससे हमारा मानना है कि शिंदे सरकार निर्धारित सविधानिक नियमों के मताबिक नहीं बनी है ऐसे जुड़ी यह आचिकाओ पर सुप्रिम कोड का फैसला लंबित है खबर है कि शिंदे गुट के कई विधायक अपने विभागों से खुश नहीं है हाला कि विधायकों ने इस बात से इंकार किया है इधर उद्व ठाकरे गुट ने विधायकों के विधायकों को लेकर भारतिय जनता पार्टी पर निशाना सादा है रिपोर्ट में अंद्रुनी सुत्रों के हवाले से बताया गया है कि अधिकांश विधायक डिमोशन से नाराज है दादा भुसे और संदिपन भुम्रे ने सरकार में अपने विभागों को लेकर शिकायत की है इसके अलावा सिलोद विधायक अब्दुल सतार को क्रुशी मंत्रा ले दिये जाने से भी कुछ सदस्य नाराज होने की खबर है एक और जहां भुम्रे को रोजगार गारंटी योजना और होर्टिकल्चर विभाग दिये गया है सियम शिंदे का कहना है विभाग जरूरी नहीं है काम और जिम्मेदारी जरूरी है व्यक्ति को अवंटित किये गए विभागों के साथ न्याय करना चाहिए एक मंत्री केवल अपने विभाग ही नहीं बलकि पूरे राज्य का मुखिया होता है पुर्वविकास और राज्य की प्रगती के लिए काम करना उसकी जिम्मेदारी होती है शिवसेना की मुखबत्र सामना में भी मंत्रियों को विभागों के आवटेन पर सवाल उठाए गये है पार्टी का कहना है कि भाजपा ने शिंदेगुट के विधायकों का मजाग बना दिया है मुंबई पूलिस के हाथ बड़ी सफलता लगिये पूलिस ने गुजरात में मादग पदार्तों मेफेडरेन बनाने वाली एक इकाई का भांड़ा फोर्ड किया है पूलिस ने मोके से 500 किलोग्राम प्रतिबंदित पदार्त बरामत किया है इसकी कीमत 1026 करोड रुपे आ की गई है पूलिस के एक अधिकारी ने इसकी जानकारी दी बिते सप्ता भी मुंबई पूलिस की क्राइम ब्रांच ने मादग पदार्तों की तसकरी करने वाले एक गिरोग का भांड़ा फोर्ड किया था एक अधिकारी ने बताया कि एक गुपत सुचना के आधर पर पूलिस के मादग पदार्त निरोधक प्रकोष्ट वाली वरली ब्रांच ने गुजरात के अंकलेश्वर शहर में एक निर्मान इकाई पर 13 अगस को शापे मारी की वहाँ से 513 किलोग्राम सेंथिटिक ड्रग्स जब्द किया उन्होंने बताया कि एननसी के दल ने निर्मान इकाई के मालिक गिरिरास दिक्षित को गिरफतार कर लिया है गिरिरास ने केमेस्ट्री में PG किया है याद रहे मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने बिते सप्ता मादक पदार्थों की तसकरी करने वारे एक गिरों का भांड़ा फोर्ड किया था डिसीपी दत्ता नलवाडे के मताबिक पुलिस ने इरोली बिरिस इलाके में जाल बिचाया और दो लोगों को कांजे के साथ किरफतार कर लिया आरोपियों के नाम अश्विनी कुमार शर्मा और राजू रमेश लुहार है दोन उठाने जिले के निवास ही थे इनके पास से 266 किलोग्राम का आज़ा बरामद हुआ है इसका बाजार मुल्य 66,50,000 रुपे बताया जा रहा था देश की आर्थिक राजदानी मुंबई में कुछ दिन के अंतराल के बाद मंगलवार को एक बार फिर मुसलदार बारिश हुई नगर निकाय के अधिकारों ने बताया कि कही भी निशले इलाके में भारिश जलजमाव की कोई खबर नहीं आज बुदवार को भी बारिश को लेकट अरड़ किया गया है वैसे फिलाल ट्रेन सेवाए और ब्रूम मुंबई इलेक्रोनिक सप्लाई एंड ट्रांसफोर यानि बेस्ट बस की सेवाए सामान्य है उन्होंने बताय कि सुबह शहर के अधिकतर हिस्सों में बारिश नहीं हो रही थी या हलकी बारिश थी बारी बारिश पुर्वान न करीब दस बज़े शुरिवी मौसम विभाग ने मुंबई के आगामी 24 गंटों के दोरान बारी बारिश की आशंग का जताई है मौसम विज्ञान विभाग ने दिन में शहर और उसके उपनगरों में आमतर पर बादल चाहे रहने के साथ ही खलकी बारिश का पुर्वान उमान डगाया है अगले 24 गंटों में रुक रुक कर बारिश हो सकती है नगर निकाय अधिकारियों ने बताया कि शहर में मंगलवार को सुबह 8 बज़े तक पिछले 24 गंटों में 7.91 मीमी बारिश दर्ज की गई थी इस दोरान पूर्वी और पश्ची में उपनगरों में क्रम शहा 12.94 मीमी और 12.33 मीमी बारिश दर्ज की गई दोपेर 2 बज़े 57 मिनिट पर अरप सागर में 4.49 मिटर तक की उची लहरे उठ सकती है मुंबई के अधिकान शहिस्तों में पिछले कुछ दिन में हलकी बारिश ही दर्ज की गई आज बुद्वार को मौसम पुर्वान उमान को लेकर बीमसी ने करमियों को सवादान रहने के लिए का है इस दोरान पेयजल आपुरती के विवस्तापन की भी आशंका जताई गई है बीजेपी नेता मोहित कंबोज ने एक बार फिर से ट्विट कर महाविकास आगाडी को चेतावनी दिये उन्होंने ट्विटर पर लिखा है हरहर महादेव अब तांडव होगा उन्होंने एक विट में यह भी लिखा है कि बहुत जल NCP का एक बहुत बढ़ा नेता नवाब मलिक और अनिल दिश्मुक के पास जाने वाला है कंबोज ने यह भी लिखा है कि इस ट्विट को सेव कर लीजिए कंबोज ने इशारे देते हुए कहा कि महाराश्य सिंशाई गोटा लेकी एक बार फिर से जांच की जानी चाहिए इस साल 2019 में पुर्वा IPS अधिकारी परमविर सिंग ने बन कर दिया था इसके पहले मोहित कंबोज ने NCP नेता और पुर्वा कैबिनेट मंतरी नवाब मलिक पर भी जम कर निशाना साधा था उस दवरान मोहित कंबोज समेट देवेंद्र पढ़नवी इस ने भी मलिक को निशाना बनाया था उनके खिलाब अंडर वर्ड के साथ संबन्द रखने और मनी लॉंडरिंग का गंभीर आरोप लगाया था बिजबी के नेता और द्वारा की गई शिकायत के बाद नवाब मलिक को इडी ने पुश्थाच के बाद गिरफतार किया था फिलाल नवाब मलिक मुंबई की ऑथर रोड जेल में कैद है इसी तरह से पुर्वगरोह मंत्री अनिल देश्मुग भी मनी लॉंडरिंग के मामले में गिरफतार किया गया है देश्मुग पर पुलिस महकमे के अधिकारियों का गलत इस्नमाल करके सो करोड रुपे हफता वसूलने का आरोप है यहां आरोप पुर्वग मुंबई पुलिस कमिशनर परंबिर सिंग ने लगाया था तलाग के हसन के खिलाब अर्धी पर सुप्रिम कोर्ट ने कहा है कि ये तीन तलाग जैसा नहीं है इसलिए पहली नजर में हम याचिका करता से सहमत नहीं है तो राजनेतिक दलों की और से मुफ्त सुविदाय और चीज़े देने की स्कीमों के एलान पर सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि हम इस पर रोग तहीं लगा सकते वही राजस्थान के जालोर में दली छात्र की मौत को लेकर सियासत चरम पर है अब कॉंगरेस सरकार में अंद्रूनी कलह भी सामने आ गई है तो उधर फुटबॉल मैच के दो राग दो दोस्तों में इसकदर जगड़ा हुआ कि एक ने दूसरे का सिर्फ कलम कर दिया इतना ही नहीं वो कटे हुए सिर्फ को लेकर नजदी की ठाने में भी पहुच गया इसे बीच के इंद्रे मंत्री नितिन गड़करी ने कहा है कि जल्दी सभी पुराने वाहनों में नई नंबर प्लेट भी लगाई जाएंगी ताकि GPS और अत्याधूनिक सिस्टम से वाहनों को मॉनिटर किया जा सके देशबर की इन पाज बड़ी खब्रों को विस्तार से जानने के लिए बने रहे हमारे साथ तलाके हसन के खिलाफ अरजी पर सुप्रिम कोट ने कहा है कि ये तीन तलाक जैसा नहीं है इसलिए पहली नजर में हम याचिका करता से सहमत नहीं है ये मुस्लिम महिलाव के साथ भेदभाव पुर्ण है जस्टीस SK कॉल की अगवाई वाली बेंच ने कहा कि अगर पती और पत्मी एक साथ नहीं रह सकते तो सम्विधान के अनुच्छेत 142 के तहट तलाक दिया जा सकता है ये उस तरीके से तीन तलाक नहीं है याचिका करता की वकिल पिंकी आनन ने कहा कि वो इस मामले में निर्देश लेकर आएंगी कोट ने सुनवाई 29 अगस के लिए टाल दी है बता दे कि इसलामी धार्मिक कानुनों में बिना कोट जाय तलाक को मान्यता दी गई है मुस्लिम परसनल लौ में तलाक बिद्दत तलाक एहसन और तलाक के हसन का जिक्र है सुप्रिम कोट से तलाक एविद्दत यानि तीन तलाक खारीज हुआ है जबकि तलाक एहसन चलन में नहीं है तलाक एहसन चलन में है तलाक एहसन तीन महिने में पूरा होता है इसके तहट महवारी के बार महिला से पुरूश तलाक करता है लेकिन इस दौरान दोनों एक साथ रहते हैं और परिवार के बड़े बुजरुग दोनों में सुलहा करने की कूशिश करते हैं इस दोरान एक-एक महिने के अंतराल पर पूरुश तलाग करता है और तीन महिने तक अगर सुलहा नँव हो पाए और तीन महीने तक अगर सुलहर नौव हो पाए तो तलाग की प्रक्रिया पूरी होती है राजनेतिक दलों की ओर से मुफ्त सुविदाय और चीज़े देने की स्कीमों की एलान पर सुप्रिम कोट ने कहा कि हम इस पर रोक नहीं लगा सकते चिफ जस्तिस एंवी रमना की अग्वाई वाली बेंज ने कहा कि अधालत राजनेतिक दलों को मुफ्त में चीज़े देने की स्कीमों का एलान करने से नहीं रोक सकती ये सरकार का काम है कि वो लोग की welfare के लिए काम करें चिफ जस्तिस ने कहा कि किन स्कीमों को मुफ्त खोरी की घोशनाव में शामिल किया जा सकता है और किने नहीं ये बहुत ही जटिल मसला है क्या हम मुफ्त शिक्षा के वादे को भी फ्री बीज मान सकते है क्या पीने का पानी और कुछ इने बिजली मुफ्त दिने को भी फ्री माना चाल सकता है मामला जटिल है आप अपनी राय दे सकते हैं बहस और चर्चा के बाद हम इस पर फैसला ले सकते हैं यहीं नहीं कोट ने यह भी कहा कि अकेले वादों के आधार पर ही राजनेतिक दलों को जीद नहीं मिलती चिफ जस्तिस ने इस दौरान मंद्रेगा का उध राजस्थान के जालोर में दली चातर की मौद को लेकर सियासत चरम पर है न सिर्फ भारतिय जनता पार्टी और बहुजन समाज पार्टी जैसे विपक्षी दलों ने राजस्थान सरकार को घेरा है बलकि कॉंग्रिस सरकार में अंध्रूनी कलह भी सामने आ गई है एक तरफ दलीतों पर अत्याचार रोपने में आकाम रहने का आरूप लगाकर कॉंग्रिस के विधायक पानाचन मेगवाल ने इस्तिफा दे दिया तो पुर्व उपह मुख्य मंतरी सचीन पालेट ने पीडित परिवार के घर पहुच कर मुख्य मंतरी को नसीहते देडा ली उन्हों दलीतों में ये विश्वास पैदा करना होगा कि हम उनके साथ खड़े हैं इसके अलावा कोई अन्यवी कल्प नहीं है इसी बीच भाजपा ने गहलोत को निशाना बनाना शुरू कर दिया है तो दूसरी तरफ पाइलेट को सहलाने का कोई मौका नहीं छोड़ रही है राज चुनाव से पहले भाजपा को भी मुद्ता मिल गया है फुटबॉल मैच के दोरान कहा सुनी की गई घटनाय सामने आती रहती है लेकिन असंप से जो संसनिक हैस घटना आई है वो शायद बेहट डरावनी है यहाँ एक फुटबॉल मैच के दोरान दो दोस्तों में इसकदर जगडा हुआ कि एक ने दूसरे का सिर कलम कर दिया इतना ही नहीं वो कटे हुए सिर को लेकर नजदी की थाने में भी पहुच गया दरसल ये घटना असंप के सोनी पूरजी लेकी है यहाँ स्थित रंगपाड़ा थानाक्षेत्र में ये सब हुआ है मीडिया रिपोर्स के म कुताबी घटना सोमवार को दोयालूर इलाके में स्वतंतरता दिवस्त के मौके पर आयजीत फुटबॉल मैच खत्म होने के बाद हुई है इस मैच में दो दोस्तों ने 500 रुपे की शर्त लगाई हुई थी शर्त में ये था कि जो भी हारेगा उसे पैसे दिनने एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि तुनी राम एक टीम का समर्थन कर रहा था जबकि हेम राम दूसरी टीम का प्रशन सकता हेम राम ने शर्द जित ली और पैसे मांगे लेकिन तुनी राम ने पैसे नहीं दिये ये मामला इसके दर बढ़ गया कि तुनी राम ने शुरू हो गई है पुलीस प्रत्यक्ष दर्शियों से बाच्चित कर घटना का पूरा विवरन तयार कर रही है जल्दी विस्त्रूत रिपोर्ट तयार किया जाएगा देश में मोटरसाइकल, कार या अन्यवाहन चलाने वालों के लिए बड़ी खबर है दरसल जल्दी सभी पुराने वाहनों में नई नंबर प्लेट भी लगाई जाएगी ताकि GPS और अत्याधूनिक सिस्टम से वाहनों को मॉनिटर किया जा सके केंद्रिय सडग परिवहन और राजमाग मंत्री नितिन गड़करी ने ये जानकरी दी है ये सरकार का देश में टोल प्लाजा को खत्म करने की योजना की दिशा में एक कदम होगा गड़करी ने कहा कि नए वाहनों के लिए टेमपर प्रूफ हाई सिक्योरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट्स का इस्तमार 2019 से शुरू किया गया था जहां सरकारी एजनसिया वाहनों के बारे में सारी जानकारी प्राप कर सकती है अब हमने पुराने वाहनों को भी यही प्लेट उपलब्द कराने का फैसला किया है मौजुदा समय में आपको एक दूसरे से 60 किलोमेटर दूर स्थी टोल प्लाजा पर भी पुरा शुरुद देना पड़ता है अब अगर आप हाईवे का इस्तमाल सिर्फ 30 किलोमेटर के लिए करते हैं तो नई तकनिकी की मदद से आप से आधी कीमत ही ली जाएगी गड़करी ने कहा कि केंद्र सरकार देश को जल्द ही टोल प्लाजा से मुक्त कराने के लिए काम कर रही है उन्होंने कहा कि वहानों का कोई ठैराम नहीं होगा इसलिए प्रदुशन कम होगा और इससे समय की बचचत भी होगी और लोगों का फायदा होगा पैसे बैंक खातों से सीधे काटे जा सकते हैं लंगन में शादी का सपना संजवे एक दुल्धे को उसकी होने वाली दुलन ने एरपोर्ट पर ही गच्चा दे दिया और लाखो रुपे लेकर पुर हो गए तो जनमदर रिकॉर्ड कम होने से चिंतिचीन की सरकार लोगों को अधिक से अधिक बच्चे पैदा करने के लिए प्रोचसाहिद कर रही है वो अलग से स्कीम भी देख रही है वही एक रिपोर्ट में कहा गया है कि 2023 तक अमरीका भीशन गर्मी की चपेट में होगा जहाँ ताप पांग बावन डिगरी तक पहुँच जाएगा तो उधर बाबा वेंगा की भरी शमानी माने तो इस वर्ष भारत में टिड्डियों का प्रपोग बढ़ सकता है इसे बीच पाकिस्तान में एक बार पिर पेट्रोल की कीमते बड़ी है इस फैसले से आहर मरियम नवाद अपनी ही सरकार के खिलाफ उतर गई है दुनिया बर के इन पाज बड़ी और खास ख़ब्रों को विस्तार से जाने के लिए बने रही है हमारे साथ शादी का सपना संजोए एक दुलहे को उसके होने वाली दुलहन ने एरपोर्ट पर ही गच्चा दे दिया इतना ही नहीं उसके सामान के साथ लाखोर रुपे लेकर फुर हो गए बेचारा दुलहा शादी तो छोड़ो अपना पैसा और सामान के लिए मंगेतर को ढूंता फिर रहा है शक्स को इस छोड का एहसास तब हुआ जब अपनी शादी के हसीन ख्वाप को पूरा करने के लिए मंगेतर के साथ लंदन से इटली जाने के लिए एरपोर्ट पहुचा ये घटना दोनों की सगाई के ठीक एक दिन बाद हुई दोनों शादी के लिए रोम की उडान भर रहे थे दरसल कपल की आपस में ही हाल ही में मुलाकात हुई थे दोनों ही लोग अपने 40 वे साल में चल रहे थे मुलाकात हुई तो प्यार परवान पर चड़ने लगा तेकिन शक्स को क्या पता था कि उस हसीन जहरे के पीछे एक लूटे रही थी जो उसका लाखो रुपए और सामान लेकर भाग जाएगी दोनों लोग डंदन के हिथ्रो एरपोर्ट पर इटली जाने के लिए तयार थे वेटिंग रूम में बैट कर फ्लाइट का वेट कर रहे थे मिडिया रिपोर्ट के मुताबिक दुल्हा उस वक्त दंग रहे गया जब उसकी मंगेतर उसे हिथ्रो अवाई अड़े पर छोड़ कर परार हो गई इतना ही नहीं उसका सारा सामान और 5,000 पाउन यानी करीब 4,80,000 रुपे नगत लूट कर भाग गई पुलिस इस पूरे मामले की जांच में जूटी हुई है हाला कि अभी तक ये साफ नहीं हो पाया कि महिला एरपोर्ट से चोरी करके भागी है या फिर सामान के साथ प्लेन में चड़ गई जन्मदर रिकॉर्ड कम होने से चीन की सरकार चिन्तित हो गई है अब खुद सरकार अधिक से अधिक बच्चे पैदा करने के लिए प्रत्साहित कर रही है साथी सरकार ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले जोड़ों के लिए अलग से स्कीम भी दे रही है कहा जा रहा है कि ज्यादा बच्चे पैदा करोगे तो नगत लाब मिलेगा पहले चीन में एक बच्चे पैदा करने का नियम था ये नियम काफी कठोर माना जाता था नतिजा ये हुआ कि धीरे धीरे चीन की जन संख्या घटने लगी इसको देखते हुए बिजिंग ने 2016 में एक बच्चे वाला नियम को खत्म कर दिया था पिछले साल ही चीन ने जोडों को तीन बच्चे पैदा करने की अनुमती दे दी इसके बाद भी पिछले पाच सालों का रिकॉर्ड देखे तो चीन में जन्दर तेजी से गिरावट देखी जा रही है अब सरकार के नीन खुली है तो वो ज़्यादा बच्चे पैदा करने वाले पूरुष और महलाओ के लिए भत्ते देने का वादा कर रही है पूर्वी शहर हांग जो ने घोशना की है कि तीन बच्चे वाले परिवार पहली बार आवाज भविशन इधिरिन के लिए आवेदन करते समय अधिक तम सीमा से 20 प्रतिशत अधिक लोन ले सकेंगे साथी जादा बच्चे पैदा करने वाले दंपतियों के लिए प्रजनन सहायता से संब्धितनी अमों का लाप प्राप्त होंगे साथी सबसिडी, नकत प्रोटसाहन, टैक्स की छूट और बहतर स्वास्थ भीमा भी मिलेगा इतना ही नहीं, जादा बच्चे पैदा करने वाले स्कीम के तहट, यूवा परिवारों के लिए शिक्षा, आवास और रोजगार साहधा भी प्रदान की जाएगी जलवायू परिवर्तन पर चौकाने वाली रिपोर्ट सामने आई है इसके मुताबिक, 2023 तक अमरीका भीशन गर्मी की चपेट में होगा, जहाँ तापमान 52 डिग्री तक पहुच जाएगा रिपोर्ट बताती है कि अमरीका की आधिया आबादी भयंकर गर्मी की चपेट में होगी अध्यान के अनुसार, अमरीका की 10 करोड आबादी चिलचिलाती गर्मी में रहने को मजबूर हो जाएगी राश्ट्रे मौसम सेवादवारा निर्धारित अत्याधिक श्रेणी की गर्मी जिसे अत्याधिक खत्रे की श्रेणी में रखा जाता है सबसे बड़ी चिंता का विशाई ये है कि भीशन गर्मी का प्रभाव क्षेत्र दोजार त्रेपन तक इतना बढ़ जाएगा कि ये 10 करोड 70 लाख लोगों को अपनी चपेट में ले लेगा ये अमरीका में वर्तमान की तुलना में 13 गुना अधिक होगी अगर रिपोर्ट सही निकली तो उत्तरी टेकसस, इलिनोईस, लुईसानिया, इंडियाना और विसकॉंसिन तक फैले इलाकों में भीशन गर्मी पड़ेगी आधियन के मुताबिक 2023 तक इन क्षेत्रों में 34 दिनों तक इतने ही तापमान रहने की आशंका है कुल मिला कर देखा जाए तो आने वाले दिनों में दुनिया के कई देश गर्मी के भीशन चपेट में आ सकते हैं बता दे कि जब साक्षेप आर्दरता हवा में मौजूद तापमान के साथ मिलती है तब एक इनसान का शरीर कैसा महसुस करता है इसके लिए तापमान सुच कांख निकाला जाता है इसको लेकर शोद करताओं ने एक मौडल विक्सित किया है इस मौडल के मताबिक 2014 से 2020 के बीच सैटलाइट से मापे गए धर्ती की सतह का तापमान और वायू के तापमान का परिक्षन किया गया यदि आप भविश्यवाणियों, पुरवानुमान, जोतिशियों और मनुवी ज्यान पर विश्वास करते हैं तो बाबा वेंगा ऐसा नाम है जिनके बारे में आपने जरूर सुना होगा बाबा वेंग्या के दो पूर्वानुमान है जिसमें से एक भारत के बारे में है जिसने लोगों की चिंता बढ़ा दी है बाबा वेंग्या ने 2022 के लिए भारत के लिए कहा था कि दुनिया का तापमान घटने की वजह से टिडियों का प्रकोब बढ़ जाएगा बोजन की तलाश में टिडियों का जुन भारत पर अटेक करेगा जिससे भारत में बड़ी मातरा में फसले नश्ट होंगी यहां तक कि अकाल जैसी परिस्थि भी आएगी भारत और रूस के लिए उन्होंने एक और भविश्यवानी की है कि रूस के साइबिरिया के क्षेत्र में 2022 में एक ऐसा खतरनाक वाईरस निकलेगा और इतना तेजी से फैलेगा कि इससे लाखों की मौत हो जाएगी आस्ट्रेलिया और यूरोप के लिए उनकी कही गई बाते सच हो चुकी है 2022 के लिए उन्होंने भविश्यवानी की थी कि कई एशियाई देश और आस्ट्रेलिया बार से प्रभावित होंगे भविश्यवानिया सही हुई भारी वर्षा और बार ने आस्ट्रेलिया के पुर्वितट पर बर्ष में लंबे समय तक कहर बर पाया बाबा वेंग्या ने ये भी भविशवानी की थी कि यूरोप में सुखे के परिणाम स्वरूप बड़े शहर पानी की कमी से प्रभावित होंगे जो सच हुआ बाबा वेंग्या बुलगारिया की रहने वाली थी बारा साल की उम्र में उनकी दोनों आखों की रोशनी चली गई थी और कहा जाता है कि आखों की रोशनी जाने के बाद उन्हें दिव विद्रिष्टी प्राप्त हुई है पाकिस्तान में एक बार फिर पेट्रोल की किमते बड़ी है जिससे जनता नाराज है जनता की नाराजगी को देखते हुए सरकार में शामिल लोग भी खुश नहीं है मरियम नवाज अपने ही सरकार के खिलाफ उत्री है और पेट्रोल के बड़ी किमतों को जनता पर बोज बताया है पुर्वर आश्रपती आसिव अली जर्दारी ने कहा कि पीपीपी सरकार का एक हिस्सा है और इसका समर्थन करता है लेकिर ऐसे फैसलों पर परामर्ष होना चाहिए हम सब यहाँ लोगों को राहत देने के लिए इस सरकार में हैं और ये हमारी सरवोच्च प्राथमिकता होनी चाहिए हम प्रधान मंत्री के साथ है और जल्द ही उनसे मिलेंगे और आर्थिक टीम के बारे में बात करेंगे दरसल पाक सरकार ने गजसोंवार को पेट्रोल के दाम में अगले एक पकवाड़े के लिए 6 रुपे 72 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी की वित्त विभाग द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि आंतराश्य बाजार में पेट्रोलियम की कीमतों में उतार चड़ा और विनिमाई दर में बदलाव के मद्यनजर सरकार ने मौजुदा कीमतों या पेट्रोलियम उत्पादों को उपभोगताओ पर प्रभाव डालने के लिए संशोधित करने का फैसला किया है सरकार के इस फैसले की जंता ने काफी आलोशना की है नागरिकों का विचार है कि दुनिया भर में पेट्रोलियम उत्पादों की कीमते नीचे की और है और फिर भी पाकिस्तान में उनकी कीमतों में वृद्धी की जा रही है वीटर झाल झाल